नमस्कार दोस्तों, आज की वीडियो में हम जानेंगे मोटापा के बारे में, मोटापा क्या होता है या क्यों होता है, क्या इसकी जोखिम कारा रखोते हैं और कैसे इसका इसका इलाज किया जाता है जब हमारे सरीर का वजन समानने से अधिक बढ़ जाता है, हमारे उचाई के अनुपात में हमारा जो वजन है वजादा हो जाता है, जिसके वज़र से और अन्य परसानिया होने लगती है, अन्य बीमारिया होने लगती है, हमारा सरीर बेडॉल दिखने लगता है, तो उस कंडि शुचरज़ा मिलती है क्यालोरी मिलती है तो जितना कैलोरी हम दिन भर में लेते हैं हम not नहीं कर रहे हैं यह टीकर साइजर नहीं कर रहे हैं यह सचले हैं तो उस कंडिशन में जो हमाराıkt हो ले रहे है वह फैट के रूप में हुमारे सरीर में जम्मा होने लगता है, और इससे मोठापा होता है, बहुत ज्यादा जंग फुल क्क्रुट खाना, एक्सरसाइज करना, एक जगा बैठने मौला काम कर past, नहीं करने है मौत नहीं मौतापा होता है, करेंगों को कवा खाइने कावलत होता है बहुत ज़्यादा खाने की आदत कुछ भीमारीया जीसे ठाइराइड़ की घ्मारी इसके भज़़ए भी मोटापा होता है कुछ अन्वानसी बिमारियां फेम्ली में ममी पापा यदि मोटे हैं तो उसके वज़ासे भी मोटापा होता है मोटापा जो है वह बहुत ज़्यादा बढ़ जाए है तो उसके वज़ासे बहुत सारी बिमारिया होने लगती है जैसे की हाई ब्लड प्रेसर, डाइबिटीज, महिलाओं में PCOD का होना जिसे की बांचपन हो सकता है, फैटी लीवर, हार्ट अटेक, बहुत ज़्यादा वजन बढ़ने की वज़ा से जो हमारे जुन्नी है, जो घुटना है, वह बहुत ज़्यादा वजन उसको सहना पड़ता है, तो इस करन से अर्थ्राइटीज की समस्या भी हो जाती है, इसका इलाज शार्ट प्रकार से किया जाता है, डाइट, एक्सरसाइज, दवाईया और सर्जरी, तो यदि आपको वजन कम करना है, आपको मोटापा कम करना है, आपका वैली भैट आपकी दोंद कम करनी है, कुछ सबसे पहले आपको डाइट पर ध्यान देना होगा इसमें क्या खाना है क्या नहीं खाना है इसपर ध्यान देना होगा तो सबसे पहले तो आप biking सबसी बनी चीजे करें नमक आपको कम खाना है कि मेंदा वाले चीज नहीं खाना है कि मास्ट फूड जंग फूड यह चीज़ें नहीं खानी है जितना हो सके आप फाइबर्स वाले चीजों का सेवन करें जैसे अपने खाने में आप सलाथ को अधिक मात्रा में सामील करें आपके खाने में 25 परसेंट हिस्सा कम से कम सलाद का होना चाहिए कि सलाद में आप खीरा ककड़ी गाजर चुकंदर इत्यादी सब ले सकते हैं वसा वाले चीजें कम खानी है यह से की तेल घी वगेरा कम खानी है प्रोटीन लुक्त हार लेना है पानी अधिक मात्रा में प रिए और पाणी आप ज्यादा पएंगे तब भूख कम लेगी और खाना कम खाएंगे तो इससे भी वजन कम करने में सहयता मिलती है तो तरीका है वह एक्सरसआइज आप हपते में 6 दिन कम से कम एक्सरसाइज project जरूर करें एक्सररसाइज में कोई आपको भारी exercise नहीं करना कोई आप किस त्रह से करते हैं आपको दिन बार में अधह Вас कदम चलना है या आप आधा घंटा लगातार चल सकते हैं किसी खुले मैदान में या सड़क में लेकिन चलते समय जो आपका पोश्चर है वो सही होना चाहिए आपको बहुत ज़्यादा धुक करनी चलना है और पेट को निकाल कर नहीं चलना है आपको पेट को सीधा एरवेद में मेदोहर बटी आता है उसको आप एक-एक गोली सुबा साम ले सकते हैं ओवेडिट के अपसूल आता है उसको ले सकते हैं होमियोपैथी में फाइटोलक का वेडी टेपलेट जिसका बहुत अच्छर रिजल्ट है वो आप चटचर गोली इन में तीन बार ले सक होते हैं दिन में दस से पंद्रा बुन दिन में तीन बार जब वजन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है डाइट एकसरसाइज और दवाईयों से कम करना संभा होता है तो उस कंडिशन में डॉक्टर इसकी सर्जरी करते हैं इसकी सर्जरी दो प्रकार की होती है एक लाइपो इस टमक को आपरेशन करके छोटा कर दिया जाता है जिससे की इस टमक में भोजन कम आता है और व्यत्तिक खाना कम खाता है जिससे आटमेटिक वजन कम होने लगता है यह थी हमारी आज की वीडियो आपको कैसे लगी कमेंट करके जरूर बता है और वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक शेयर करें और हमारे चैनल को सब्क्राइब करें धन्यवाद